Hello friends, welcome back to my YouTube channel IQ World और मैं हूँ आपका होस्ट राजेंदर कुमार और आज हम लोग डिसकस करेंगे 8th September का Current Affair जो कि आपके आने वाले एक्जाम जैसे भी RRB NTPC का एक्जाम होगी जो Railway का लेंगे और उसके अलावा अपना Group D का है, Railway का ही तो ये जो भी अपकमी एक्जाम है ये सभी एक्जाम के लिए आपके जो Current Affairs का section है उसके लिए बहुत important रहेगा तो ये जो Daily Current Affair में डालता हूँ इसको आप लोग जुरूर देखें ये मैं सुबह का 6 बजे इसको पब्लिस कर देता हूँ इस पीडियो को आप पड़े सुबह साड़े 6 बजे इस डेली Current Affairs डेली बिसेस पे जो Current Affair में डालता हूँ उसको आप यहां से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और मुझे आप फॉलो कर सकते हैं ट्यूटर पे, फेस्बुक पे और इंस्टेग्राम से इन सभी का यहां पे मैंने लिंक दे रखा है आप मुझे अगर चाहे तो मैसेज कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉबलम है या फिर वीडियो के लिए सजेशन डाल सकते हैं तो मैं आपका सजेशन का रख hm到ka कमेंट का हम इससा स्वागत करूंगा रॉइसका मैं कुसिस करूंगा कि अच्छे से आंसर करूं और कुसिस करूंगा कि आप जो सज्चेशन देंगे उसपे मैं इंप्रॉब्मेंट करूं तो आई ये शुरू करते हैं आज के current affair तो पहला question हम लोग discuss करेंगे पहला question क्या है Name the organization which has released the priority sector lending guidelines to align them with evolving national priorities वो कौन सा संस्ता है जो priority sector lending guidelines जारी करता है with evolving national priorities जिसमें बहुत सारे national priorities को वो consider करते हुए priority sector lending guidelines को जारी करता है तो वो कौन सा organization है जो ये priority sector lending guidelines को हमेशा जारी करता है तो इन में से अब देखें Insurance Regulatory and Development Authority of India Pension Fund Regulatory and Development Authority of India Reserve Bank of India नीती आयोग तो इन में से वो कौन संस्ता है जो priority sector lending guidelines जारी करते है उस संगठन का नाम बताएं जिसने उन्हें विक्सित राश्टे प्रात्मिक्ताओं के साथ सारंखित करने के लिए प्रात्मिक्ता छे तरवरी दिसा निर्देश जारी की है तो वो है हमारा Reserve Bank of India Reserve Bank of India priority sector lending guidelines को जारी करता है हमेशाथ तो इसके governor कोन है जो हमारा Reserve Bank of India है इसके governor कोन है इसके governor है सक्तिकान दास सक्तिकान दास Reserve Bank of India के governor है next question पर बात करेंगे which state stops ease of doing business ranking इन में से वो कौन सा state है राजे है जो ease of doing business में पहला अस्थान जो टॉप किया है वो कौन सा राजे है ease of doing business कहने के मतलब है जो वैपार ranking में आप देखें यहाँ पर यह वैपार ranking में प्रत्थम अस्थान जिसने पाया है वो कौन सा भारतिय राजे है which state stops ease of doing business ranking जैसे कि आप देख सकते हैं तो हो है हमारा अंधरपरदेश आंधरपरदेश ने इस ease of doing business ranking में number one ranking हासिल किये जैसे कि यहाँ पर top 10 एजिवर्स का नाम देख सकते है तो पहला कौन है हमारा आंधरपरदेश दूसरा है उत्तरपरदेश तीसरा है तेलंगाना चोथा है मद्यपरदेश पांचवाय जारकन चट्ठा है आपका 36 गढ़ हिमाचल परदेश राजस्थान वेस्ट मंगाल और गुजरात यह top 10 स्टेट है जो ease of doing business में ranking बना के रखा है one to ten तो इन स्टेट में जिनका ease of doing business ranking का मतलब क्या हुआ ease of doing business ranking का मतलब यह हुआ कि आप अपने स्टेट में वेपार को बढ़ावा देना आपने कितने अच्छे तरीकों से किन-किन सेक्टर में जो भी इन्वेस्टर्स है उनको लुभाने के लिए आपने क्या-क्या योजनाएं तयार करें या फिर कितने अच्छे तरीकों से योजनाओं को क्रियानवित करते हैं ये सभी ease of doing business में consider किया जाता है तो हर state का एक अपना पैमाना होता है हर state की government की एक अपनी liability होती है उस हिसाब से उस government की policy होती है और वो policy को implement करके अपने आपको जो top ranking में लाते है वो है अभी तो अंधरापरदेश है तो हर government चाहती है कि उ ज्याद से ज्यादा FDII आए, foreign direct investment आए या national investment आए तो उसके लिए उनकी policies होती है और उन policies को apply करने के लिए अपने वो जो governance level पे लोग है उनको लगाते है ताकि एक अच्छा state में एक अच्छी governance policy आए और अच्छा वैपार का साधन बने तो ये उसमें से एक process है जो इस of doing business क ranking आते है इसे ये भी पता चलता है कि कौन से state किस पाइदान पर है और किस state को कितना improve करने के जोड़ रहते है अपने policy में changes करने के जोड़ रहते है next question पर हम discuss करेंगे वो question क्या है who has been elected as the president of the society of Indian automobile manufacturer S.I.E.M. जो S.A.I.E.M. है जैसे कि उसका पूरा नाम क्या है Indian automobile manufacturer Indian automobile manufacturer for a term of two years तो इन में से वो कौन से वैकती है जिनको Indian automobile manufacturer SM S.I.E.M. उनको president बनाया गया है दो साल के लिए who has been elected as the president of society of Indian automobile manufacturer SM for a term of two years S.I.E.E.M. के लिए जो जिनको president के तौर पर निक्त किया गया है दो सालों के लिए वो इन में से कौन से वैकती है S.I.E.E.M. दो साल की अवधी के लिए society of Indian automobile manufacturing के अध्यक्स के रूप में किसे चुना गया है तो वो है हमारे की आप यहान केणिची आयूकावा केणीची आयूकावा जैसे आप यह image में देख सकते है यह व है वह वक्ति जिनको S.I.E.E.M. के दो सालनों के लिए उनको उनके president के तौर पर निक्त किया गया है तो है कौन है कैणीची आयूकावा केणीची आयकावा वो पर्शन है next question discuss करेंगे who has been elected as a new vice president of S.I.A.M Society for Indian Automobile Manufacturer इनके नए vice president किन को बनाय गया है Society of Indian Automobile Manufacturer S.I.A.M के नए vice president बनाय गया है तो वो किने बनाय गया है तो हमें बनाय गया है Vipin Sondhi को C.I.A.M S.I.A.M Society of Indian Automobile Manufacturer के नए पाधियक्स के रूप में किसे चुना गया है तो वो चुना गया है Vipin Sondhi को Vipin Sondhi को ये है वो वेक्ति Vipin Sondhi जी इनको नए vice president चुना गया है S.I.A.M का next question discuss करेंगे हम लोग who has been resigned from the post of non-executive chairman of IDFC First Bank वो कौन से वेक्ति हैं जिन्होंने अपने post से resign कर दिया as a non-executive chairman of the IDFC First Bank IDFC First Bank के non-executive chairman के पद से किन्होंने resign कर दिया IDFC Pratham Bank के गयर कारी-करी अग्देज के पद से किसने इस्तिफा दिया है तो कौन है वो Manohar, Khattar, Pankaj, Birla Rajib Bilal, Om Prakas Puri तो वो है हमारे Rajib Bilal Rajib Bilal He was the founder and MD and CEO of IDFC Bank यह founder and MD CEO भी रहा है IFDC First Bank के अभी जो current में MD and CEO है वो है V.Vedyanathan V.Vedyanathan अभी जो current में MD and CEO है IDFC First Bank के अभी जो current में MD and CEO है इसका headquarter का है मुंबाई Headquarter है Mumbai तो next question डिसकस करेंगे है वह लोग Which state of America President Donald Trump has announced as the first World War II heritage city America के जो राश्पती Donald Trump है वो World War II के लिए वो कौन सा city है जिसको as a heritage घोसित किया है वहां का मतलब धरोर घोसित किया है World War II के लिए तो देखिये कौन से है California, Alaska, Florida, Willington तो इन में से कोई एक है तो आप बताईए कौन है उन में से तो वह है Willington Wilmington वो एक सहर है यह state है जो American President Donald Trump ने इसको World War II के heritage city के तोर पे घोसित किया गया है अमेरिका के किस राजे के राश्पती Donald Trump ने विस यूद दुइत्य का प्रत्थम विराशत सहर के रूप में घोसना की है तो वो है Wilmington Wilmington वो state यह सहर है जिसको World War II का heritage city के तोर पे घोसना की गई है और इस अनॉंस्मेंट वोज मेड उन 75 अनिवेसरी ओफ द वोल्ड वार टू जब यह अमेरिका 75 दिवस मना रहा था वोल्ड वार टू का तब डॉनाल ट्रेम President Donald Trump ने इस Wilmington सहर को World War II के नाम पे as a heritage city heritage city घोसित किया है Next question discuss करेंगे Which bank has launched cardless cash withdrawal facility through ATM's इन में से वो कौन सा bank है जो cardless cash withdrawal facility दे रहा है ATM के तुरू हमें card ले जाने की जुरूत है आज हम अगर ATM जाते है था हमें क्या card लगानी पड़ती है और cash निकालने के लिए card लगाना ज़रूरी हो जाता है लेकिन वो कौन सा bank है जो cardless cash withdrawal आप बिना card के ही cash withdrawal कर सकते है वो कौन सा bank है तो वो हमारा RBL bank RBL bank को facility दे रहा है जिसमें से आपको cardless cash निकालने के सुवीदा होगी आपके पास अगर card नहीं भी होगा तो आप cash निकाल पाएंगे तो RBL bank ने ये कैसे किया ये RBL bank ने एक TIEF करी है MPs payment system के साथ जो ये काम करेंगे आपको cashless card withdrawal system facility को provide करेंगे MPs payment system है उसके साथ इनने TIEF कर रहा है ये IMT के एक method है Instant money transfer इसके थूरू ये पैसा आप withdrawal कर सकेंगे IMT एक system है उस system के तहत में आप cashless card आपको card ले जाने की जूरूत नहीं है इस system के तहसा आप बिना card का amount withdraw कर पाएंगे वो कौन सा method है IMT Instant money transfer system Instant money transfer system वो method है इसके MDN CEO कोन है तो विश्ववीर अहुजा इसके MDN CEO है जो RBL Bank के MDN CEO है और ये bank का headquarter का है headquarter हमारा मुंबई में है RBL Bank का headquarter का है तो वो मुंबई में है Next question discuss करेंगे Which state government relaunches SEVM to produce self-employment वो कौन सा राज़े है जो SEVM scheme चलाया है to produce self-employment self-employment के रेट करने के लिए scheme चलाया गया SEVM वो कौन सा राज़े है जो ये scheme चलाया है किस राज़े सरकार ने सोरोजगार का स्रोत बढ़ाने के लिए SEVM को फिर से शुरू किया है तो वो कौन सा राज़े है हमारा वो है ASAM कौन सा राज़े है ASAM ASAM नहीं ये scheme चलाया है SEVM to produce a self-employment तो इस scheme के तहत ASAM government क्या कर रही है ASAM government जो हर eligible जो youth है उसको 50,000 रुपिय एक small scale industry सुरू करने के लिए आपको अगर वो eligible है candidate तो उसको government 50,000 रुपिया small business रुपिया small unit business रुपिया 50,000 रुपिया cash amount पैसा देगे इसके लिए जो state government है 1,000 करोड रुपिया का प्रावधान रखा है जो कि वो खर्च करेगी आने वाले तीन महिनों में ताकि लोगों को युवाओं को रोजगार का आउसर परदान किया जा सके next question discuss करेंगे Bodafone Idea has announced its new unified brand identity by renaming all its product under a new name and logo Bodafone Idea ने एक announcement करी है क्या announcement करी है unified brand identity सबसे बड़ी बात पहले Bodafone और Idea का एक अपना brand identity था एक अपना पहचान था Bodafone का एक अलग logo हुआ करता था Idea का अलग logo हुआ करता था लेकिन अभी Bodafone Idea ने एक साथ आकर उन्होंने किया कि unified brand identity create करने की गोशना की है जो कि आने वाले समय में हम Bodafone का एक अलग logo नहीं देखेंगे या Idea का अलग logo नहीं देखेंगे उनका एक unified brand होगा जो दोनों का merger है एक साथ मिला के उन्होंने एक brand identity create करें by renaming all its products under a new name and logo अब जो भी वो product आने वाले समय में बेचेंगे वो इसी logo के अंतरगर बेचेंगे या इसी logo से वो आईडी से प्रमोट करेंगे तो वो आईडी कौन सी है आने वाले जो बोड़ाफोन आईडीया का brand identity होगा वो क्या है तो वो है हमारा वी आई अब देख सकते हैं यहाँ पर वी आई ये बोड़ाफोन आईडीया ने आपस में मिलके समझोता करिये और एक unified brand identity create करने की घोशना किये तो वो वो वी आई together for tomorrow उन्होंने ये जो लोगो है वो launch किया और इसी लोगों के तहट वो जो भी नए product market मिलाएंगे वो इसी लोगों के तहट लोगों के तहट लोगों तक पहुँचेंगे बोड़ाफोन आईडीया ने एक नए नाम और लोगों के तहट अपने सभी उत्पादों का नाम बदल कर अपनी नहीं एका कृत ब्रांड पहचान की गोजना की है वो आप देख सकते हैं इस image में साफ देख रहा है वो क्या है वी आई बोड़ाफोन आईडीया ये लोगो है और यही उसका नाम रहेगा इसी लोगो नेम के अंडर जो भी बोड़ाफोन आईडीया अपने प्रोड़क्स लाएगे मार्केट में इसी लोगों के जो अंतरगत होगी वो उससे बेचेगी नेक्स कोशन डिसकस करेंगे Infosys has announced that it would be acquired which product designs and development firm for up to $42 million Infosys ने एक announcement करी है कि उसने एक announcement किया है कि वो एक company को खरीदने जा रहा है कि इतने million में 42 million डॉलर में ताकि उसके जो अपने technology है in field of product and design development उसमें उसको वो साहेता परदान कर सके तो वो कौन सा firm है जो product design and development में काम करती है इन में से हुए एक firm है जिसे Infosys वो खरीदना चारी है तो वो कोन है वो है हमारा kaleidoscope innovation kaleidoscope innovation एक एक American based company है USA based company है जो कि Infosys को खरीदी है ताकि वो से जो main source है human resource है वो वहां से external sources से वहां से अपनी company के लिए use कर सके ताकि वो उसको best mind, best engineering innovator, best creator जो कि उसको company को growth के लिए एक तरह से talent pool create करके दे तो वो एक company ये firm को Infosys खरीद रही है जो कि एक US based company है और to bring in a platform where he can you know bring a talent to create a new identity or to create a new technological innovation जो कि वो नए technological innovation create कर पाए नए technology नए talent pool को वहां से hire कर पाए तो वो इस firm को खरीदेगी तो वो firm कौन सी है kaleidoscope innovation यह वो firm है जो American based firm है जिसको Infosys 42 million dollar में खरीदेगी next question discuss करेंगे the Federation of Automobile Dealers Association F.A.D.A. has announced the appointment of which personality as its 35th president for the year 2022 2020-2022 the Federation of Automobile Dealers Association F.A.D.A. है उसने एक घोशना किये कि वो एक नए appointment करेगी as a 35th president for the year 2020-2022 वो नए president कौन होगे वो है यह नए president आप इमेज में यह देख सकते हैं तो Federation of Automobile Dealers Association F.A.D.A. ने वर्स 2020-2022 के लिए अपने 35th राश्वती के रुप में किस व्यक्तित की नियुक्ति की गोशना की है तो बताइए इसमें आसिस, हर्स खराज खले, विंकेस गुलाठी, रमेश पूरी, अजय चुहान तो इसमें से वो कौन वेक्ति हैं जिनने यह as a personality appointment, as a vice, sorry, president appointment कर रहे हैं तो वो है हमारे विंकेस गुलाठी, विंकेस गुलाठी वो person है जिनका यह appointment कर रहे हैं इनका appointment कर रहे, as a president, 35th president, for year 2020-2022 के लिए और इसका जो headquarter, यह कब founded हुआ था, 1964 में यह founded हुआ था, इसका headquarter कहा है, इसका headquarter जो है, ने नही दिल्ली में है FADA का, जो headquarter है, नही दिल्ली में है, या 1904 में यह संस्था बनी थी Next question पर बात करेंगे, which session of the Food and Agriculture Organization FAO Regional Conference for ASIA and the Pacific APRC 35 was held virtual format due to the global COVID-19 pandemic तो वो कौन सा session, कौन सा session जो Food and Agriculture Organization FAO Regional Conference for ASIA and Pacific APRC के बीच में हुआ, वो कौन सा session था, कितने नमबर के session था, जो यह virtual meet हुआ, on global COVID-19 में, एक virtually meet हुआ, तो वो कौन सा session था, कितने नमबर के session था ASIA और प्रसांद FADR 35 के लिए खा दे उंक्रीसी संगठन, FAO चेत्रिय संबलेन का कौन सा सस्त्र वेस्विक COVID-19 महमारी के करण अवाशी प्रारूप, अवाशी मतलब भर्चुल रूप में आयुजित किया गया, तो कौन सा कितने नमबर के session था, वो था हमारा 35th session, यह जो आय के पीछे क्या था, तो जो food and agriculture organization, इसका जो पहले हम बात करेंगे, इसका headquarter का है, तो headquarter हम इसका room Italy में है, तो इसका organizational head है, वो कौन है, DU Dongao, इसके head है, और यह कब बना था, 16 October 1945 में बना था, यह meeting क्यों कर आई, यह meeting इसलिए की गई, ताकि वहाँ पर food awareness के बारे में, food management के बा बढ़ते है, next question discuss करते है, who won F1 Italian Grand Prix 2020, F1 Italian Grand Prix 2020 किसने जीता, Lewis Hamilton, Sebastian Vittel, Daniel, Riccardo, Perry Glassy, Perry Gasly, Perry Gasly, वो कौन भी जीता, जो F1 Italian Grand Prix 2020, वो जीता हमारे Perry Gasly, Perry Gasly ने यह game को जीता है, तो next question discuss करेंगे हम लोग, which England cricketer announces retirement from all forms of cricket, वो England के कौन से cricketer है, जो सारे forms, चाहे वो T20 हो, One Day हो, या test cricket हो, सभी format से retirement घोसित किया है, तो वो कौन से है, वो क्रिकेटर कौन है, तो वो हमारे Ian Bell, Ian Bell ने यह सारे format से सन्याज की घोसना कर दी है, Ian Bell England से खेला है, उन्होंने अपना debut match 2004 में खेला है, 2004 में अपना पहला debut match खेला था इन्होंने, और England के लिए इन्होंने टोटल 118 test match खेले हैं, यह है हमारे Ian Bell, आप देख सकते हैं, नेक्स्ट कोशन डिस्कस करेंगे, IIT Delhi launches which device to decontinent N95 mask, IIT Delhi एक device launch किया है, जो वो decontaminates N95 mask को, मतलब उसको सुद्ध करेंगे, आप जैसे कि N95 mask बहुत सारे लोग यूज कर रहे हैं, तो उसमें क्या होगा, infection आगया, तो उसको de-infect करने के लिए एक device का बनाया है, IIT Delhi के लोगों ने, तो वो device का नाम क्या है, तो वो device हमारा चक्रदी कोव, यह क्या करेंगे, जो भी N95 mask, यूजद N95 mask है, उसको dis-infect करेंगे, मतलब अगर उसमें कोई तरह का contamination है, किसी भी तरह का germs है, किटानू है, तो उसको dis-infect करके फिर से आपको पहनने लाइग बनाएगे, तो यह device का, IIT Delhi के student यह वहां के लोगों ने, यह innovation यह device बनाई है, next question discuss करेंगे, which day is celebrated as international day of clean air for blue sky, वो कौन सा दीवस दीन है या दीवस है, जो international day of clean air for blue sky मना जाता है, मतलब ताकि हमारा आसमान सुरक्षो सुरक्षी तो pollution free हो, तो कौन सा दीन है जो हम international day of clean air for blue sky को मनाया जाता है, तो है 7th September, याद रखेगा, मतलब यह motto क्या है, motto यह है कि हम pollution कम से कम करें, और अपने वातावरों को ज़्यादा सुरक्षी तरकें, तो इसमें यही motto रखा गया है, ताकि लोगों में awareness है, हम pollution कम करें, ताकि हमारा जो sky है, वो blue रहे, blue दिखे, हमारा ozone layer depletion भी कम होगा इसे, अभी जो COVID-19 के situation में, जो इतने लंबे time ता lockdown हुआ, जो ozone layer का recovery rate बहुँ जादा बढ़ गया, तो हमें अपने environment को green रखना है, अपने surroundings को green रखना है, जितना चाहें पेड लगाएं, और जितना पेड लगाएंगे, तभी हम green environment बना सकेंगे, तो प्रकृतियों को बचाना, एक हर नागरिक का जिम्मेवार है, तो हम सभी को ये बनता है, कि हम अपने प्रकृतियों को बचाएं, ताकि हमारा जो blue sky concept है, मतलब हम एक blue sky concept का मतलब क्या हुआ है, कि हरी भरी दुनिया, एक जो दुनिया में खुशाल हो, हम बहुत ज़्यादा pollution ना फैला है, बहुत ज़्यादा प्रकृति का दोहन ना करें, अगर हम प्रकृति का दोहन करेंगे, तो प्रकृति फिर उसका बदला लेगी, और human being के लिए ही disastrous है, अगर हम आज नहीं समझेंगे, तो गल हमारे लिए ही problem होगी, इसलिए to save nature, and save human being, and save the life, next question पे discuss करेंगे, जमू एन कस्मिर, lieutenant governor, मनो सिना, जो जमू कस्मिर के lieutenant governor है, उन्होंने एक online portal लाँज करी है, जमू कस्मिर administrative services officer के लिए, वो कौन सा portal है, यह portal लाँज करने का मकसद क्या है, मकसद यह है कि ताकि लोगों में, जो administrative service में वहाँ लोग है, उनके अंदर में एक transparency है, उनके अंदर में काम करने का ज़ो एक जजबा है, और यह launch करने का मतलब यह हुआ, कि उनके एक evaluation हो पाए, उनके काम का, एक appraisal system बनाया जा सके, ताकि जो लोग वहाँ अच्छे काम करें, उनको एक तरह से regard, यह respect दिया जाए, उनको एक पहचान दिया जाए, तो वो क्या है, इन में से वो कौन सा ओनलाइन पोर्टल, जो लेटिन गवर्नर है, जमू इनकास्मिर का मनोज सिना ने एक ओनलाइन पोर्टल जारी गया, वो पोर्टल क्या है, ताकि लोगों को, जितने भी अद्मिस्टेटर सर्विस हैं, उनके services को मोनिटर के सके, तो वो क्या है, Aspero, Free Saver, Online Saver, या Digital Saver, तो वो क्या है, Aspero, Aspero वो Digital Online Platform है, तो जिसके थूँ, एक मोनिटरिंग सिस्टेम बनाए गया था, Aspero क्या है, इसका अगर हम पोरा बात करेंगे, तो Smart Performance Appraisal Report, Recording Online Windows, यह इसका Complete Full Form है, इसके थूँ, एक तरह से motivation है, सारे Administrator के लिए, ताकि उनका एक काम करने में motivation बना रहे, और लोगों को सेव अच्छे से कर पाए, Next question discuss करेंगे, यह था last question, जो मैंने आपसे पूछा था, किसका answer कीजिएगा, तो साइद आपने comment में नहीं किया किसी ने, तो आपसे उम्मीद करता हूँ, कि आप लोगों को साइद इसका answer पता हूँ, और please comment में किया किसी answer, अगर मैं आपसे को question पूछना हूँ, तो उसका comment box में comment करके जरू किसी, ताकि मुझे पता चले, मेरे video को इससे भी पता चलेगा, आप लोगों को पसंद आ रहा है, तो नाटंकी नेशनल पार्क लोकेटेट इन विस स्टेट ओफ इंडिया है, यह कौन से स्टेट में लोकेटेट है, तो वो है, नागलेंड में, यह जो नेशनल पार्क है, वो नागलेंड में, यह last day question था, अब मैं next, जो आज का question of the day है, वो आपको बताना है, कंचन जंगा नेशनल पार्क कौन से स्टेट में है, तो इन में से वो एक स्टेट में है, जो कंचन जंगा नेशनल पार्क लोकेटेट है, तो आपको कमेंट बोक्स में डालना इसका answer क्या होगा, तो यह था आपका complete current affair, आप लोग इसको जरूब फॉलो कीजिए, यह आपके आनेवल exam, जो RRB, NTPC लेने वाली है, गुरूपडी की exam लेने वाले है, उसमें यह बहुत helpful रहेगा, और मैं आनेवल समय में एक complete series लेके आऊँगा, फिजिस केमेस्ट्री और बायलोजी पे, जो भी RRB ने अभी तो कोशन पुछे हैं, प्रिवेस यह में, टेक्निकल कोशन, वो सारे मैं आपको series, episode wise, वो आपको गाइडलाइन करूँगा, जो कि आपको exam में helpful रहेंगे, बहुत helpful रहेगा, तो प्लीज मेरे चैनल को follow कीजिए, like कीजिए, subscribe कीजिए, और मैं हूँ आपका host, अलबिदा लेता हूँ आपसे, आप लोग उमीद करता हूँ कि आप लोग भी अच्छे रहेंगे, तो जाने से पहले, बस आपसे एक ही बात कहूँगा, की मेरे चैनल को जरू लाइक कीजिए, और subscribe कीजिए, thank you, have a good day, bye bye,